हेलो फ्रेंड्स, दोस्तों जब पुलिस किसी अपराध के सिलसिले में किसी आरोपी को गिरफ्तार करती है तो उसकी तलाशी ली जाती है, यानी कि उसकी पर्सनल सर्च की जाती है आरोपी की, और इसका प्रावधान है सीआरपीसी के सेक्शन 51 में किया गया है। तो तलाशी के दौरान जो भी आइटम्स रिकवर की जाती हैं, जैसे मान लीजिए एटीएम कार्ड हुआ या पैन कार्ड हुआ या आधार कार्ड हुआ, ड्राइविंग लाइसेंस हुआ और mobile फ़ोन हुआ या लैपटॉप हुआ, तो इन सब आइटम्स को पुलिस अपने कब्ज़े में ले लेती है और इनको jamatalashi के दौरान जब्त की गई वस्तुएं बोला जाता है। तो दोस्तों जैसे मैंने पहले एक वीडियो बनाई थी कि सुपरदारी पर अपनी गाड़ी कैसे रिलीज़ करवाएं, तो उसमें मैंने पूरा जितना भी प्रोसीजर प्रोसीजर था वो सब बताया था। और आज मैं आपको बता रहा हूँ कि jamatalashi के दौरान पुलिस के द्वारा जब्त सामान को आप कोर्ट के माध्यम से कैसे रिलीज़ करा सकते हैं, अपने mobile फ़ोन को, लैपटॉप को और दूसरे सामान को। तो दोस्तों और jamatalashi के सामान की रिलीज़ और सुपरदारी में क्या अंतर है ये भी मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूं। तो दोस्तों मैं एडवोकेट विनोद शर्मा अपने चैनल कानून और आम आदमी में आपका एक बार फिर हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करूंगा कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन का बटन भी ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको उसी वक्त अब मिलते रहें। तो दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं कि पुलिस द्वारा जब्त jamatalashi के सामान को आरोपी कैसे कोर्ट के माध्यम से छुड़वा सकता है। दोस्तों जैसे जो जब्त गाड़ी है, यानी कि कार है, कोई अन्य व्हीकल है, उसको छुड़वाने के लिए सुपरदारी करवानी पड़ती है कोर्ट कोर्ट से, और वहाँ पर एक जमानती और शिनाख्ती अब देना पड़ता है जो वैल्यू कोर्ट फिक्स करती है। मान लीजिए कोई पाँच लाख की गाड़ी है तो आठ लाख फिक्स करेगी, तो आठ लाख की श्योरिटी आपको कोर्ट में जमा करनी पड़ती है। उसके बाद आपकी गाड़ी छूटती है और वो उसकी आरसी आपको ओरिजिनल कोर्ट की फाइल में लगानी होती है। और तब आप जब तक गाड़ी सुपरदारी पर है तब तक आप उस गाड़ी को सेल नहीं कर सकते, उससे संबंधित कोई भी ट्रांजैक्शन नहीं कर सकते। तो दोस्तों अब बात आती है कि jamatalashi का सामान जो रिलीज़ करवाते हैं उसके लिए क्या कोई श्योरिटी देनी पड़ती है? दोस्तों, Jamatalashi का जो सामान है वो उसके लिए वही एक प्रोसीजर है कि आप जो है अपने एडवोकेट के माध्यम से कोर्ट में एक एप्लीकेशन लगाते हैं संबंधित कोर्ट में, यानी कि जो इलाका मजिस्ट्रेट है जिनके इलाके में वो police station आता है जुरिस्डिक्शन में जहाँ पर एफआईआर हुई है, तो तब वहाँ पे एक एप्लीकेशन देनी पड़ती है। अंडर सेक्शन है 451 से लेकर 459 तक इस संबंध में सीआरपीसी में प्रावधान किए गए हैं। तो जब आप ये एप्लीकेशन फाइल करेंगे तो उसके बाद कोर्ट संबंधित थाने से उस सामान की रिपोर्ट मंगवाती है कि पुलिस का उस संबंध में क्या कहना है। तो एक या दो दिन में वहाँ से रिपोर्ट आ जाती है और रिपोर्ट में अक्सर ये लिखा होता है कि ये सामान अगर रिलीज़ किया जाए तो हमें इसमें कोई ऑब्जेक्शन नहीं है। तो दोस्तों, उसके बाद जब पुलिस की रिपोर्ट आ जाती है तो कोर्ट एक ऑर्डर कर देता है कि फला फला सामान को, जिसमें अब मोबाइल हो सकता है, लैपटॉप हो सकता है, एटीएम कार्ड हो सकता है या पैन कार्ड हो सकता है, आधार कार्ड हो सकता है, वोटर आईडी हो सकती है, गाड़ी की इंश्योरेंस हो सकती है या कोई और महत्वपूर्ण डॉक्यूमेंट हो सकता है, कि इन सब सामान को एक प्रॉपर आइडेंटिफिकेशन करके रिसीट के अगेंस्ट इस सामान को इसके मालिक को सौंप दिया जाए। तो ऐसा एक डायरेक्शन जो है वो एसएचओ को फॉरवर्ड किया जाता है संबंधित थाने के मजिस्ट्रेट के द्वारा। और फिर जब वो ऑर्डर उस पर स्टैंप लगी होती है, डेट लिखी होती है और जो है पूरा का पूरा ब्यौरा उसमें सामान का होता है, वो इशू करता है कोर्ट। और तब ये आप जो है इस ऑर्डर को लेकर संबंधित थाने में जाएंगे और वहाँ पर ये ऑर्डर ओरिजिनल में आपको देना पड़ेगा और इसकी फ़ोटोकॉपी आप अपने पास रख सकते हो। एक फ़ोटोकॉपी एडवोकेट के पास रहती है फ्यूचर रेफरेंसेस के लिए। और तब जो है एक जो है रिसीट लेते हैं जहां पर पुलिस कब्जे में रखती है सामान, और उस रिसीट और आइडेंटिफिकेशन के आधार पर, यानी कि आधार कार्ड के जरिए आइडेंटिफिकेशन हो सकती है और उसके अगेंस्ट पुलिस उस सामान को रिलीज़ कर देती है। और तब जो है आ, उसके लिए कोई भी और आपको श्योरिटी देने की ज़रूरत नहीं है। जैसे आपको गाड़ी की जो सुपरदारी लेनी होती है वहाँ पर आपको श्योरिटी देना ज़रूरी है, बिना श्योरिटी के गाड़ी नहीं छूटेगी। लेकिन ये छुटपुट सामान जो है, जो मिसलेनियस आइटम्स हैं, इनको छुड़वाने के लिए कोई भी आपको श्योरिटी ना कोर्ट में देने की ज़रूरत है ना police station में देने की ज़रूरत है। आपकी पर्सनल श्योरिटी पर ही ये सारा सामान है छूट जाता है। तो दोस्तों, ये जो है एक डिफरेंस है सुपरदारी में और Jamatalashi के सामान को छुड़वाने में, क्योंकि ये एक बहुत ही एक माइनर सी प्रक्रिया है Jamatalashi का सामान छुड़वाना, जिसमें एक मोबाइल जो है वो बड़ा महत्वपूर्ण होता है और सबसे पहले पुलिस किसी भी केस में मोबाइल को जब्त करती है, क्योंकि वो उनको डाउट होता है कि इसके ज़रिए फ़ोन पर जो है वो क्राइम की प्लानिंग की गई या इसके ज़रिए क्राइम को एग्जीक्यूट किया गया। तो पुलिस साइबर के लिए, cyberinvestigation के लिए मोबाइल को सबसे पहले अपने पास रखती है और साथ में लैपटॉप भी हो सकता है कि डाटा वगैरह कहीं इसमें कोई स्टोर ना हो। तो दोस्तों, ये यंग एडवोकेट्स के लिए भी बहुत जानना ज़रूरी है कि ये एक बहुत ही मामूली सी प्रक्रिया है सामान छुड़वाना। आप एक सिंपल एप्लीकेशन कोर्ट में देकर वहाँ से ऑर्डर हासिल कर सकते हैं और तब आराम से जो है जो भी सामान है उसकी डिस्क्रिप्शन आप सभी का सामान के देंगे, जो आपको police station से आसानी से रिलीज़ हो जाता है। तो दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही। मिलता है एक नई वीडियो के साथ। Have a very nice day. Tata, bye bye, take care.